हलो दोस्तों वेलकम ऑन मैं चैनल इए आंड इन्फो इटिए एक इंफोर्मेशन सभी एंसी वीटी ओन इयर ट्रेड इंजिनियरिंग और नॉन इंजिनियरिंग के लिए एक्जाम से रिलेक्टेड इंफोर्मेशन है वो सभी ट्रेडिज आईटिए ट्रेडिज या तो वो प्राइबीट आईटिएज में हो गोर्मेंट आईटिएज में हो जो बच्चे सन 2019 अगस्त 2019 में अड्मिशन लिये थे उनका कोर्स वन इयर का था 2019 से 2020 कोविट के चलते उनकी एक्जाम नहीं हो पाई थी उन बच्चों की एक्जाम स्टार्ट हो गई है और इन बच्चों का जो CBT एक्जाम है कम्प्यूटर बेस्ट इक्जाम है वो 31 अक्टूबर 2021 संडे के दिन निर्धारित के आ गया है यंसी वीटी की तरप से और एड्मिट कार्ड भी डाउनलोड हो रहे हैं चाहे वो ट्रेड इंजिनिरिंग हो या नौन इंजिनिरिंग हो दोनों ही ट्रेडों के एड्मिट कार इस अब दोम भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर वहां से अगर आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो जिस आईटी आई कैर ट्रेडिंट अपने अपने क्लास इंस्ट्रक्टर को संपर्ग करिए और आप वहां से अड्मिट कार्ड कर लीजे और अपने एकजाम के लिए ज नौन इंजिनिंग में जैसे आपका कोपा है, बेसिक कॉस्मेटोलोजी है, स्विंक टेकनोलोजी है, इस तरह के जो नौन इंजिनिंग ट्रेड हैं, सभी के एक्जाम CBT 31 अक्टूबर को निर्धारी थे हैं, यां CBT की तरप से, और ये तीन सिफ्ट में एक्जाम हो रहा है, नौन इंजिनिंग के बच्चों का जो पेपर होगा, वो सवा 2 घंटे का होगा, इंजिनिंग ट्रेड में आपकी थियोरी, वर्कसाप, कल्कुलेशन और साइंस और इंपलाइबिलिटी, ये तीनों रहेगा, और नौन इंजिनिंग ट्रेड में जो सवा 2 घंटे का पेपर ह होगा उसमें सिर्फ theory और impliability होगी आईए हम लोग इसको देखेंगे कि कहां से हम लोग download कर सकते हैं जैसे ही आप Google में MIS NCVT लिखेंगे आपको ये खुल करके आएगा NCVT MIS पर आप click करेंगे आपको अपने computer या आपको अपने mobile पर ये display दिखेगा ministry of physical development and entrepreneurship आप trainees पर जाके trainees profile पर click करेंगे जैसे ही आप trainees profile पर click करेंगे यहाँ पर आपका registration number मांगेगा तो registration number के लिए आपको सबसे आसान जो रास्ता है वो ये है कि आपका जो जब आप trade practical दिये थे तो trade practical में आपको admit card मिला था उस admit card का आप जो roll number दिया है वहाँ पर तो roll number के पहले 00 लिखा है तो 0 को आप R से replace कर देंगे 00 के जगा R लिखेंगे 2019 मेंड मिशन हुआ था तो 190809260140 इस तरीके से आप अपना registration number डाल सकते हैं guardian name में आपको अपने पिता जी का नाम डालना है capital letter में डालेंगे हमने ये नाम डाल दिया नाम पढ़ गया data birth का format आपको याद रखना है जैसे आपका जो sun रहेगा वो आप year select कर लेंगे जैसे ही आप अपना year select करेंगे year select करने के बाद आप month select कर लेंगे जो आपका month है suppose अगस्त है तो हमने अगस्त कर लिए तो ये format में ही update आप बर्थ डालेंगे कि year हो फिर three letter में जैसे capital A है small ug इस तरह के से होगा और image यहाँ पे जो text आएगा वो आप डाल सकते हैं यहाँ पे 844-05 उसके बाद remember me क्लिक करके आप submit कर देंगे आपकी profile खुल करके आ जाएगी जैसे ही profile खुल के आ जाएगी यहाँ पे देखिए आपका download हो रहा है आपका हाल ticket यहाँ पे देखिए download हो गया यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका हाल ticket इस तरीके से मिल जाएगा तो यह आपको देखिए यहाँ पे यह exam date है और यह non engineering trade है swing technology तो यह आपको यहाँ पे employability skill और trade theory दो paper देना है timing ए 4 to 6.15 यानि सवा 2 गंट सवा 2 गंटे में यह paper होंगे तो इस तरीके से आप अपना हाल ticket डाउनलोड कर सकते हैं तो thank you दोस्तों wish you all the best for your cbt exam enjoy your time और ज्यादा से ज्यादा आपने दोस्तों में share कर दीजिए जो बच्चे ITI कर रहे हैं ताकि उनके तक यह सूचना पहुंच आए thank you